Hello guys, welcome back to my channel your success. Guys, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि कल कल यानी तीन मार्च को सिस्टम के प्लान बी के ऑटो पुल में यानी Bonanza 20-20 के ऑटो पुल में बहुत बड़ा उथल पुथल हुआ। बहुत सारे लोगों के अकाउंट से जो है DP डेबिट हो गया ऑटो पुल का, बहुत सारे लोगों का वैलिड जो है माइनस में चला गया जो विड्रॉल कर चुके थे, और बहुत सारे लोगों के वैलेट में अचानक से बहुत सारे DP क्रेडिट भी हुए। तो इन सभी विषयों पे मैं आप लोगों को विस्तृत में जानकारी देने वाला हूं गाइस। तो आप सभी लोग से गुजारिश है कि वीडियो में लास्ट तक बने रहें और साथ ही साथ यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ बेल वाले आइकन को भी प्रेस करें ताकि आगे मैं जैसे कोई नया वीडियो डालूँ तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो आइए गाइस, बिना देर के शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो जैसा कि सबसे पहले आप सभी लोगों को पता है कि जो कल का जो घटना हुआ है उसके पीछे क्या कारण रहा है, ये जानने के लिए हमारे जो Pearlvine मेंबर्स हैं इनके बीच में काफ़ी जो है उत्सुकता बनी हुई है कि किस रीजन से कल का DP जो है डेबिट हुआ है बहुत सारे अकाउंटों पे। जैसे मेरे खुद के भी एक्सेलसियर के जो है ऑटो पूल एक सौ बीस DP आया था, वो चला गया, वहाँ पे जीरो हो गया। बेरिल का जो है आया था auto pool first round sixty DP, वो मैं ऑलरेडी विड्रॉल कर लिया था, वहाँ पे माइनस सिक्सटी DP हो गया है। यानी कि बहुत सारे मेरे टीम में और दूसरे भी टीम से बहुत सारे लोगों का कल कॉल आया, मैसेज आया, कमेंट्स आए वीडियो में, सर हमारे जो है DP ये डिडक्ट हो गए हैं, कट गए हैं, ये क्या वापस होंगे या नहीं होंगे। तो गाइस, जैसा सीनियर लीडर के माध्यम से जैसा पता चला है कि कल का जो ये ऑटो पुल बहुत सारे लोगों का डेबिट हुआ है और बहुत सारे लोगों के जो है वैलेट में ऑटो पुल क्रेडिट हुआ है, तो इसके पीछे कहीं ना कहीं सिस्टम में कुछ टेक्निकल एरर हुआ है, जिसके वजह से ऐसा जो है देखने को मिला है कि बहुत सारे लोगों के वैलेट से जो है DP डिडक्ट हो गया है और जो लोग विड्रॉल कर लिए थे ऑलरेडी उनका जो है माइनस में चला गया है वैलेट। और इसका एक प्रूफ और भी ये है कि कल एक ऐसे बंदे का कॉल आया था जिसका एक साल पहले आया था एगेट का फर्स्ट ऑटो पूल चार DP, वो भी उसका जो है चला गया, वो भी जीरो हो गया। तो कहीं ना कहीं ये जो कल की कहानी हुई है ये सिस्टम के टेक्निकल एरर की वजह से हुआ है।
यदि सिस्टम का टेक्निकल एरर नहीं होता तो एक साथ बहुत सारे लोगों का इतना भर भर के ऑटो पुल नहीं आता। ऑटो पुल आता तो इक्वल लोगों को आता, सीनियरिटी वाइज आता, ना कि कुछ कुछ लोगों को भर भर के एक ही साथ कई राउंड आ जाए और बाकी लोगों को बिल्कुल भी ना आए, ऐसा नहीं आता है ऑटो पुल, आप सभी लोगों को पता है गाइस। और जो पुरानी आईडीओ पर से भी जो अमाउंट डिडक्ट हुए हैं, यानी डेबिट में गए हैं वैलिड, और जिनका ऑटो पुल नहीं विड्रॉल हुआ था वो ऑलरेडी वहाँ से हट गया है। तो कहीं ना कहीं ये सिस्टम का जो है टेक्निकल एरर हुआ है, जो हमारे बड़े लीडर्स, जो सीनियर लीडर्स हैं, उनके माध्यम से भी हमने पता किया है। तो ये सिस्टम का कुछ टेक्निकल एरर हुआ है। आप लोगों को पता है कि सिस्टम में अभी वर्क चल रहा है बैकग्राउंड में, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि 10 मार्च 2022 तक सिस्टम जो है अभी बहुत सारी चीज़ों पे वर्क कर रहा है और लगभग मैक्सिमम क्वेरी जो है 10 मार्च तक सिस्टम जो है उसको सॉल्व करने का जो है हम लोगों को मैसेज मिला है कहीं ना कहीं सीनियर लीडर्स के माध्यम से। तो गाइस उस पर वर्क चल रहा है, जिसमें कहीं ना कहीं कुछ टेक्निकल एरर होने के वजह से कल का जो घटना हुआ है ये बहुत सारे लीडर्स के साथ हुआ है, कोई दो चार दस लोगों के साथ ही नहीं हुआ है, बहुत सारे लोगों के साथ हुआ है। हमारे टीम में भी अपलाइन डाउनलाइन के साथ भी ऐसा हुआ है। तो इसमें बिल्कुल भी घबराने की कोई बात नहीं है, बिल्कुल भी कोई घबराने की बात नहीं है। निश्चिंत रहिए आप लोग, बिल्कुल पेशेंस बना के रहिए, क्योंकि ये सिस्टम के टेक्निकल एरर की वजह से हुआ है और ये आप लोगों का जो DP डिडक्ट हुआ है ये आप लोगों का DP जो है वापस सिस्टम देगा। और जिन लोगों को फालतू DP चले गए हैं उनका जो है हो सकता है वो DP जो है डेबिट होगा। तो आप लोग इसके विषय में बिल्कुल भी घबराइए नहीं, पेशेंस बना के रखिए, सिस्टम में वर्क करते रहिए। और सिस्टम में बहुत बड़ा जो है धमाका होने वाला है, बहुत बड़ा भूचाल आने वाला है। आप सभी लोगों को पता है कि पिछले 12 दिसंबर से लेके और अभी तक सिस्टम में जो बदलाव हुआ है, जो ज्वाइनिंग की स्पीड में बदलाव हुआ है, जो ऑटो पुल के स्पीड में बदलाव हुआ है, ये बिल्कुल ही अविश्वसनीय, अकल्पनीय है। और इससे आगे जो होने वाला है इससे भी अकल्पनीय चीज़ होने वाली है। गाइस आज ज्वाइनिंग स्पीड आप लोग पता है एक दिन का पैंतीस हज़ार चालीस हज़ार प्लस की ज्वाइनिंग आ रही है और आने वाले एक महीने के बाद ये ज्वाइनिंग स्पीड पचास हज़ार साठ हज़ार के पार होने वाली है। तो आप लोग सोच सकते हैं कि दो से तीन महीने बाद ऐसा समय आएगा जब Pearlvine में डेली के लाख आईडी लगेंगे, एक लाख आईडी डेली ओपन होगा।
तो गाइस जो लोग अभी ज्वाइन है Pearlvine international में, उनका ऑटो पुल कहाँ जाने वाला है, कितना फास्ट आने वाला है, इसका कोई कल्पना नहीं लगा सकता है, कितना ज़बरदस्त इनकम देने वाला है Pearlvine international. सो आप सभी लोग से गुजारिश है कि दोस्तों यदि आप नए हैं Pearlvine international में, अभी तक ज्वाइन नहीं हैं और मेरी वीडियो को सुन रहे हैं, तो पहले अपना अकाउंट Pearlvine में खोलें, फिर इसको समझने में टाइम वेस्ट करें, क्योंकि यहाँ पे एक एक सेकंड का महत्व होता है। और यदि ऑलरेडी Pearlvine के आप एक्टिव मेंबर हैं और अभी तक पर्ल रैंक पे हैं, तो प्लीज़ अपने रैंक को कम से कम चार ज्वाइनिंग करके कोरल पे करें। कोरल हैं तो आप जो है दो और ज्वाइनिंग करके कम से कम ओनिक्स करें। ओनिक्स है तो क्वार्ज करने की कोशिश ज़रूर करें, और क्वार्ज करने के बाद से बंदा मेच्योर्ड हो जाता है, तो उससे आगे जो है बताने की ज़रूरत नहीं है, वो ऑटोमेटिक अपना वहाँ से डिसीजन लेके काम करना शुरू कर देता है। तो गाइज आप लोग बिल्कुल भी इस सिस्टम के समय की ताकत को समझिए, सिस्टम के पावर को समझिए और अपना जो है कीमती टाइम को वेस्ट मत कीजिए, क्योंकि समय बहुत ही कीमती है और आने वाले समय में इसका बहुत बड़ा रिजल्ट हम सभी लोगों को देखने को मिलेगा। सो आप लोग समय रहते हुए अपने रैंक को अपग्रेड ज़रूर करें। जैसा कि मैं अपने पिछले कई सारे वीडियो में बताया था कि Pearlvine जैसे जब साइट प्रॉपर वर्क करना शुरू कर देगा तो अगले दस दिन के अंदर जो है पर्ल से लेके क्वार्ट्ज तक सभी रैंकों में लगभग दस दस लाख जो है आईडी अपग्रेड होगी, चाहे पर्ल हो, कोरल हो, ओनिक्स हो, क्वार्ट्ज हो। और गाइज हो रही है, इसी स्पीड में काम हो रहा है। आप लोग देख सकते हैं कि कितना स्पीड में कार्य हो रहा है। न्यू ज्वाइनिंग आ रहा है, लोग कोरल कर रहे हैं, ओनिक्स कर रहे हैं, क्वार्ट्ज कर रहे हैं, एमेथिस्ट कर रहे हैं, टोपाज कर रहे हैं, रूबी कर रहे हैं, ठीक है। तो आप लोग इस बेहतरीन अपॉर्चुनिटी को मिस न कीजिए। और यदि अभी तक आप पर्ल रैंक पे हैं तो प्लीज़ कम से कम चार ज्वाइनिंग लगा के कोरल ज़रूर करें, ज़रूर करें, ज़रूर करें। और यदि आप कोरल कर लिए हैं तो आप कोशिश करें कि ओनिक्स कर लें, और ओनिक्स है तो क्वार्ट्ज करने की कोशिश ज़रूर करें। गाइज अपने टीम में भी आप लोग ये मैसेज दें, समझाएं समय पे अपग्रेड करने का फ़ायदा क्या है। यदि आप पर्ल पे बैठे रहेंगे, सोचेंगे कि पर्ल का चार किस्त आ जाए तो मैं कोरल करूँगा, तो गाइज सोचिए कि यदि आप उसी समय पे यदि थोड़ा सा मेहनत करके दो रैंक और अपग्रेड कर लेते हैं, कोरल और ओनिक्स कर लेते हैं, तो आपका बत्तीस लाख के साथ साथ पाँच करोड़ का ऑटो पुल चलता रहेगा। और जहाँ पे आप मात्र जो है पर्ल का दो तीन किस्त में कुछ लाखों का जो है कुछ हज़ार का इनकम होगा, वहीं पे आपको यदि कोरल ओनिक्स कर लेते हैं तो लाखों की इनकम होगी और आगे चल के आपको करोड़ों के इनकम होगी। तो गाइज आप लोग समय की नज़ाकत को समझिए, Pearlvine की पावर को समझिए और समय रहते हुए अपना जो है डिसीजन लीजिए, Pearlvine international में ज्वाइन कीजिए और अपने रैंक को अपग्रेड करिए। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।